ખોલો, બે બે હજાર ત્રણ ત્રણ હજાર બ્લડ ટેસ્ટના પૈસા લો ને આ લોકોને લૂંટો. કેમ ટોરેન્ટ પાવર ખુલ્લેઆમ અમને લૂંટે છે, ડૉક્ટરો ખુલ્લેઆમ લૂંટે છે. તમે એલજીમાં જતા રહો, સરકારી હોસ્પિટલ છે, ત્યાં તમારે પૈસા આલવા પડે। थर्ड क्लास नॉर्मल वर्कर दिया और हमारे Gujarat का विकास नहीं करा, हमारे Gujarat को गुलाम बना दिया। गुलाम कैसे बनाया मैं ये आपको बताता हूँ। गुलाम ऐसे बनाया, दो चकलंडू सॉरी दो दो चूतिए खड़े होंगे, ये सोसाइटी मेरी है, लाओ पंद्रह हज़ार बीस हज़ार, हमारी पूरी पैंतीस सौ वोटर्स को, छोटे छोटे बच्चों को, सबको बेच डालते बहन। तो दो नंगे लोग, वो पाँच हज़ार तो आप गिनो एवरेज पाँच सौ पाँच सौ रुपया गरीब इंसान कहाँ से ला के देगा। तो ये भ्रष्ट अधिकारी जो यहाँ बैठे हैं अहमदाबाद के म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के कुंभकर्ण, वो निंद्रा में से नहीं जागते, क्योंकि एवरेज गिनो तो करोड़ों रुपए का कौभांड खाली म्यूनसिपालिटी कोठे में गटर के नाम पे करोड़ों का कौभांड कर देते। आप कैलकुलेशन लगाओ। આખા અમદાવાદની અને Gujarat ની જનતાને હું નમ્ર વિનંતી કરું છું કે તમારા વિસ્તારમાં બી આવા જ બધા પ્રોબ્લેમ હોય તો તમે બી હાઈકોર્ટમાં જશો તો તમે પણ।
Gujarat के अहमदाबाद में आए थे हम चुनावी कवरेज करने के लिए, लेकिन उसी दौरान एक ऐसा मामला सामने आया है जो शायद ही आपने अभी तक ना देखा होगा ना सुना होगा। ऐसे शख्स मिले हुए हैं हमें, आइए उनसे सीधे हम वार्तालाप ही सीधी बातचीत करते हैं और पूछते हैं ऐसे कौन से मुद्दे हैं।
मेरा नाम रफ़ीक फ्रूट वाला है। <clears throat> मैं अहमदाबाद वटवा शहर में वटवा में रहता हूँ। हमारे यहाँ प्रॉब्लम ऐसा है कि यहाँ पे अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन ओगनी यानी पिस्तालीस साल पहले कॉरपोरेशन आई थी, लेकिन हमको कोई जात की यहाँ रोड गटर पानी लाइट की सरकार की तरफ से कोई सुविधा नहीं थी। तो वो सुविधा के लिए हमने माननीय Gujarat हाईकोर्ट में दो हज़ार पाँच में रिट पिटीशन दाखिल की थी।
दो हज़ार पाँच पहले दो हज़ार पाँच के पहले की बात है
पहले से अहमदाबाद कॉरपोरेशन में आई हुई थी। तो हमने दो हज़ार पाँच में हाईकोर्ट में रोड गटर पानी जो हमारे मौलिक सिद्धांत और हक है वो वो यहाँ पर नहीं थे।
जी, वो यहाँ पर नहीं थे,
वो हक के लिए हमें हाई कोर्ट में रिट पिटीशन दाखिल करनी पड़ी। और हाई कोर्ट में रिट पिटीशन करने के बाद दो हज़ार नौ में कोर्ट ने हमको ऑर्डर किया म्युनिसिपल कॉरपोरेशन को कि भाई इनको रोड गटर पानी लाइट की सुविधा दे दो। ऐसी हम लोगों को टोटल ग्यारह सुविधा और थी, जैसे पानी की टाँकी है, स्कूल है, हॉस्पिटल है, लाइब्रेरी है, स्विमिंग पूल है, हेल्थ क्लब है और वाचनालय है, यहाँ तक के शौचालय तक का भी ऑर्डर लिया था हमने। और हमारे जो अहमदाबाद शहर के अंदर वटवा वार्ड के अंदर जो एक वार्ड आता है, तो उस वार्ड के अंदर सरकार की और म्युनिसिपल कॉरपोरेशन की फ़र्ज में आता है कि हमको साग भाजी बाज़ार या धंधे के लिए रोजी रोजगार के लिए बाज़ार भी हमको बना के देने की जवाबदारी उनकी आती है। जो हम माननीय Gujarat हाई कोर्ट में हम लोग कोर्ट में केस करके दो हज़ार नौ में हम लोग कोर्ट में केस जीत चुके थे, जीत गए हम लोग,
केस जीत भी गए आप लोग, क्योंकि आपने जो यहाँ पे मांगे की थी उन मांगों को लेकर जो आपने कोर्ट में मुकदमा दायर किया था वो आप केस भी जीत गए।
जीत गए जीत गए हम लोग।
उसके बाद क्या हुआ?
उसके बाद ये हुआ कि हम लोगों को उस दौरान नोटिस बजानी पड़ी। हमने माननीय मुख्यमंत्री को नोटिस बजाई।
मुख्यमंत्री कौन थे?
उस उस वक्त मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी थे, और मेयर को नोटिस बजाई, अहमदाबाद शहर के मेयर को नोटिस बजाई, अहमदाबाद म्यूनसिपल कमिश्नर को नोटिस बजाई कि भाई हमको ये रोड गटर पानी लाइट और बाकी ग्यारह सुविधा है, आप लोग कब दोगे? तो उसमें हम लोगों को बताया कि भाई हम तुमको दो महीने में पाँच महीने में हम सुविधा देंगे, नहीं दी हमको तो फिर
मतलब समय धीरे धीरे टाला जा रहा था।
तो फिर हम लोगों को मजबूरन कंटेम्प्ट ऑफ the court के पगले लेने पड़े। फिर हमने court contempt of the court के पगले लिए, जब जाके म्यूनसिपालिटी के कमिश्नर को अहमदाबाद शहर के जो यहाँ पे पानी की टाँकी से एक बहुत दूर पानी की टाँकी, वो भी ज़मीन सरकार के पास नहीं थी, खरीदनी पड़ी थी। फिर हमारा Navana pumping station drainage Navana pumping station बनाया गया, तो वो भी एक ठाकुर साहब करके है, उनसे डोनेशन में ज़मीन ली थी।
अच्छा
हमारे गांव के वटवा गांव के एक ठाकुर साहब है, मैं उनका नाम भूल गया हूँ, उन्होंने म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को ज़मीन डोनेशन में दी, तो वहाँ नवाड़ा पंपिंग स्टेशन बना है ना, ड्रेनेज पंपिंग स्टेशन बना, तो वो भी तकला दी है। हमारी बरसों पुरानी गटर लाइन है, वो भी सब फेल है। बार बार लोगों के गटर लाइन उभरा जाती है, पीने का पानी गटर का पानी मिक्स हो जाता है, उससे रोग चाड़ा फटता है, यानी दुनिया भर के रोग है। अभी आप मेरे साथ चलिए पीछे बस्ती में, ऐसा नहीं कि सिर्फ मुस्लिम विस्तार में, हिंदू विस्तार बच्चू भाई के कुएं पास चले जाइए, उधर चले जाइए।
अच्छा, एक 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 बात बताइए जी, जिस समय आप ये भ्रष्टाचार के खिलाफ जो आप अपनी ये मांगों को लेकर लड़ रहे थे, उस टाइम आप अकेले लड़ रहे थे और भी लोग थे आपके साथ?
मैं जब हाईकोर्ट में रिट पिटीशन दाखिल करने गया, जब मैं अकेला ही था, क्योंकि हमारे यहाँ उस दौर में ना व्हाट्सअप था, ना व्हाट्सअप मीडिया थी, कोई एजुकेशन नहीं, कोई का माइंड नहीं, अकेला निकला था। लेकिन फिर उसके बाद पूरा मोहल्ला सबको पता चलता गया, धीमे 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 कारवा बनता गया। तो हमने वहाँ रैलियाँ भी निकाली, भूख हड़ताल पे भी बैठे नगर निगम के सामने, अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के सामने, बार बार रैलियाँ काटते गए, बार बार इनसे करते गए, जब जाके हमको रोड गटर पानी लाइट मिला। वो भी सरकार हमको पीने के पानी में रोग चाला फ्री देती है। यानी हम
अब यही तो बात है कि देखिए, लोग कहते हैं कि आम जनता क्या नहीं कर सकती, आम जनता चाहे तो क्या नहीं कर सकती, उसका जीता जाता सबूत ये आप देख रहे हैं। अकेले निकले थे सिर्फ कुछ सवालों को लेकर के, मुझे ये ये चाहिए, गटर नाली पानी, आम नागरिक आम जनता की जो मांगे होती हैं, क्या चाहिए होता है उनको, वो उसके लिए निकले थे और देखिए आज उन्होंने हासिल कर लिया है। फिर उसके आगे क्या हुआ?
उसके बाद हमने दो हज़ार पाँच में सामने आपको प्लॉट दिख रहा है, दो हज़ार पाँच में ये सामने ही प्लॉट है, आओ आ जा रही
कौन सा प्लॉट जरा दिखाइए, आ जाइए जरा देखते हैं कि और ये क्या बोलना चाह रहे हैं, क्या कहना चाह रहे हैं। और ऐसी हिम्मत हर किसी हिंदुस्तान के नागरिक के दिल में होनी चाहिए, जज्बा होना चाहिए, लड़ने की क्षमता होनी चाहिए, क्योंकि लड़ेंगे तभी मिलेगा, नहीं लड़ेंगे।
नहीं मिलेगा, लड़ना ही पड़ेगा हमको, हमारे हक के लिए लड़के ही लेना है।
और ये लोग कोई हमको हमारा हक देने वाले नहीं है। देखो आप आइए, ये प्लॉट देखिए, यहाँ हमने दो हज़ार पाँच में
कौन सा प्लॉट?
ये प्लॉट है, ये दो हज़ार पाँच से हम लोग रोड गटर पा, पानी की टाँकी स्कूल हॉस्पिटल के लिए मांगनी कर रहे हैं, लेकिन हमारे यहाँ के भ्रष्ट municipal Ahmedabad municipal estate, T D O, T P O, builder और भूमाफिया एक्टिव हुए हैं। और यहाँ पे देखो उधर तीन डुप्लेक्स भी बना दिए। तो ये भ्रष्टाचार इनका ख़त्म नहीं होगा। मैं दो हज़ार पाँच से लड़ रहा हूँ, हाई कोर्ट का ऑर्डर होने के बावजूद भी कॉरपोरेशन ने अब पाँच पाँच दस पंद्रह दिन पहले ये प्लॉट का कब्जा लिया। अब ये भ्रष्टाचार नहीं है तो क्या है? यानी भूमाफिया को एक्टिव किया, हमारे फिर फरियाद करनी पड़ी, और फरियाद की कॉपी भी है, मैं आपको दूंगा कि भूमाफिया एक्टिव, हमको यहाँ पानी की टाँकी स्कूल हॉस्पिटल की ज़रूरत है। हमारे एरिए में पाँच किलोमीटर दूर स्कूल स्कूल है अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की, सरकारी स्कूल नहीं है,
तो बच्चों मतलब बच्चों को पढ़ाई भी, शिक्षा नहीं मिल पा रही है।
शिक्षा भी नहीं मिल पा रही है, बच्चे यहाँ से पैदल चलते चार किलोमीटर जाते हैं।
और स्वास्थ्य विभाग की क्या हालत है? स्वास्थ्य स्वास्थ्य कैसा मिल रहा है स्वास्थ्य विभाग?
स्वास्थ्य विभाग भी कोई ध्यान नहीं दे रहा है, कोई जात का ध्यान नहीं दे रहा। हमारे एरिया में पूरे वटवा विस्तार में गटर, पीने का पानी सब मिक्स आता है, उससे घर घर बच्चे बीमार है। तो ये क्या है? आज गटर का और पीने का पानी मिक्स देके सरकार खुद सरकार खुद हमको रोग चारा फ्री में देती है। यानी इसका कारण क्या समझना है? हेल्थ खाता सो रहा है क्या? बार बार कंप्लेन करने बार बार कंप्लेन करी कि भाई गटर का पीने का पानी मिक्स आता है, रोग चारा फटता है, लेकिन कोई सुनता ही नहीं है।
इस समय आपको अब क्या क्या समस्याएं आ रही हैं?
इस समय भी हमारे को हमारे विस्तार के अंदर समस्या ये आ रही है कि हमको अजू भी पानी की टाँकी, स्कूल, बीस हज़ार गैलन पानी की कमी है। अभी आप चले जाओ अजीम पार्क, यहाँ का विस्तार है, वो उसके आसपास में कम से कम दो हज़ार घर है जहाँ पीने का नल अभी भी नहीं है। इधर पीछे का विस्तार रामबाग, मखदूम नगर विभाग एक के बाद पीने का पानी नहीं है। और सरकार ने हजू सुधी अहमदाबाद शहर में रहने के बावजूद अभी तक हमको पीने का वो एरिया को पीने का पानी तक नहीं दिया है, नल कनेक्शन नहीं दिया है। और सर म्यूनसिपल कॉरपोरेशन हमसे पानी का टैक्स और हलालाखोरी का टैक्स यानी गटर का टैक्स वो भी उगरा रहा है, लेकिन फिर भी हम लोगों को पीने का पानी और अजू सुधी सुविधा नहीं मिली है।
नहीं मिल रहा है।
अजू हाई कोर्ट का ऑर्डर होने के बावजूद, कंटेम्प्ट ऑफ the court होने के बावजूद पीने का पानी नहीं दे रहे हैं। तो हमको स्कूल, हॉस्पिटल, पानी की टाकी, गार्डन, साग भाजी का बाजार, वो हमको कहाँ से देंगे? हेल्थ क्लब, स्विमिंग पूल कहाँ से देंगे? ये
अच्छा, अभी चुनाव चल रहा है, चुनाव में क्या लगता है यहाँ पे अभी कौन कौन नेता आए हैं?
चुनाव में आप देख रहे हो इतना बड़ा एरिया है, यहाँ कोई नहीं आया क्योंकि यहाँ किसी को वोट नहीं चाहिए।
यहाँ सिर्फ पाँच साल के अंदर एक बार चुनाव आता है। आपको लग रहा है यहाँ चुनाव है? क्योंकि कांग्रेस के नेता को भी चुनाव जीतना नहीं है, आम आदमी पार्टी के भी चुनाव जीतना नहीं है, तो अपने हमारे क्या समझने का, हमारे विस्तार में एक बोर्ड दिखता है आपको?
और भाजपा भाजपा भाजपा
हमारे लिए तो भाजपा भी नहीं है और भाजपा को तो हम वोट देंगे ही नहीं, हमारा देना भी नहीं है। मैं तो जाऊंगा, भाजपा को भी नहीं दूंगा, आम आदमी को भी नहीं दूंगा, कांग्रेस को भी नहीं दूंगा, और ब्लैक लिस्ट में सबके वोट, मेरा वोट ब्लैक लिस्ट में डाल दूंगा, नहीं दूंगा ऐसों को वोट, क्योंकि ये पाँच साल में एक बार दिखते हैं। फिर हर पाँच साल हमारे एक नॉर्मल वस्तु के लिए गोल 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 जनता घूमती रहती है। फिर छेले जनता को फिर खड़ा होना पड़ता है, फिर लड़ने के लिए फिर रैली काटनी पड़ती है, जब जाके हमको सुविधा मिलती है। तो हम कोई को वोट दे के भी क्या करेंगे? इसके लिए मैं तो वोट डालना ही नहीं पसंद करूंगा इस बार। आप देख लो, इतना बड़ा विस्तार है, आपको कोई का भी दिख रहा है ऐसा है। और जो मेन हमारी सुविधा है, वही सुविधा पे कोई नेता बोलने तैयार नहीं है। क्यों? अरे हमारे को मिलना आने तैयार नहीं है तो बोलने की बात तो दूर रही। आया भाई कोई मिलना आया कोई
ये सही बात है।
जी ये बात सही है इनकी, सही बोल।
नेता? सच बोलियो,
कोई नहीं आया अभी तक, नहीं आया।
घट्टे आ जाओ, एक
हमको हमको चाहिए ही नहीं कोई भी नेता, कोई नेता नहीं चाहिए, हम हमारा वोट फालतू में डाल देंगे
इन्होंने सही बोला।
भाई।
ये मोहल्ले के अंदर पहले गटर लाइन भी नहीं थी, ना पानी की लाइन कनेक्शन था, ना ट्यूबलाइट थी। सभी इंसान ने मेहनत करके लाया, बाकी इनके पीछे कभी कोई दौड़ा नहीं है। आज रोड के लिए, सबके लिए।
नहीं आई पब्लिक आती थी, पब्लिक रैली में आती थी, लेकिन हम लोग कभी नेताओं से, नेताओं का नियम क्या है, आज ये आज मैं आपको एक दाखला देता हूँ, वोट लेके चले जाते, फिर पाँच साल तक कोई दिखता नहीं है। और हमारी सोसाइटी का, हमारा जो मैं रहता हूँ वहाँ पैंतीस सौ वोट है, ये हमारा परिवार है पूरा। सुनना भाई, पैंतीस सौ वोट है हमारे, कितने एक सोसाइटी के पैंतीस सौ वोट है।
हाँ पैंतीस सौ वोट है।
दो चकलंडू, सॉरी दो दो चूतिए खड़े होंगे, ये सोसाइटी मेरी है, लाओ पंद्रह हज़ार बीस हज़ार। हमारी पूरी पैंतीस सौ वोटर्स को, छोटे छोटे बच्चों को, सबको बेच डालते बहन जो दो नंगे लोग, वो है इनके नेताओं के चाटुए, दो लोग बेच डालते तो मेरी वैल्यू अब पैंतीस सौ भागिया बीस हज़ार करो तो मेरे को पाँच रुपए में नेता खरीद लेते। पाँच साल की मेरी वैल्यू पाँच रुपए है खाली। बीस हज़ार भागिया पैंतीस सौ करो तो आपको हमारी वैल्यू खबर पड़ेगी।
ऐसे लोग होने चाहिए जो भ्रष्टाचार के खिलाफ बोलते हैं, ऐसे लोग होने चाहिए जो बोलते हैं, अपने हक की लड़ाई लड़ते हैं।
ना इधर ना उधर, परिणाम वहां, जनता जहां। हर वोट करता चोट। आप हैं लोकतंत्र की पहचान। इस बार जरूर करें मतदान। आपका वोट देश की ताकत।